हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education Clinic. आज हम बात करेंगे कि लो platelets count जो डेंगू में होता है उसका क्या सिम्टम्स है। लो प्लेटलेट का एक बहुत बड़ा इशू है और डॉक्टर के लेवल पे भी, पेशेंट के लेवल पे भी एक बहुत कॉम्प्लेक्स सिचुएशन कई बार बन जाती है। बॉडी के अंदर हमारे ब्लड सेल्स में there are the three type of the cells, लेकिन जो platelet counts है वो डेंगू में कई बार डेंगू फीवर में देखा जाता है कि कम हो जाता है, बट कुछ और कॉमन कंडीशंस भी हो सकते हैं उसके कम होने के पीछे, या किसी भी टाइप का फीवर हो, यदि हाई ग्रेड फीवर है और बॉडी में यदि टेम्परेचर रहता है तो due to the body heat और एक्सेसिव टेम्परेचर रहने के कारण भी प्लेटलेट कई बारी कुछ uh, मतलब डिक्लाइन कर सकता है। लेकिन डेंगू फीवर के अंदर प्लेटलेट का जो बर्न होने का, डिक्लाइन करने का जो रेट है आ, वो बहुत ज़्यादा फास्टर होता है दूसरी कंडीशन से, और कुछ सिम्टम्स भी होते हैं। देखा जाए तो नाउअडेज़ वायरल फीवर हो या फिर डेंगू फीवर हो या कोई दूसरा टाइफाइड हो या किसी दूसरा टाइप का फीवर हो, 90% symptoms फर्स्ट टू डेज़ में लगभग सेम ही रहते हैं। लेकिन फिर भी कुछ सिम्टम्स हैं डेंगू फीवर में जिनके आधार पे हम थोड़ा सा डिस्टिंग्विश कर सकते हैं। तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि हम ये समझें कि जो प्लेटलेट यदि किसी का डिक्लाइन कर रहा है तो उसको आप अपने लेवल पे, सेल्फ लेवल पे, यानी घर में ही आप कैसे समझ सकते हैं, और सिम्टम्स को मॉनिटर करना बहुत ज़रूरी है। फर्स्ट टू डेज़ के अंदर आपको हाई ग्रेड फीवर होगा, जॉइंट पेन होगा, हेडेक होगा और आपको ठंड लगेगी, और फीवर आने के साथ साथ आपको कमज़ोरी यानी वीकनेस लगेगी। कई बार थ्रॉट ड्राई हो जाता है और आपको डिहाइड्रेशन भी लगता है, यानी कि आप थोड़ी कमज़ोरी और पानी की कमी महसूस करते हैं। तो ये फर्स्ट टू डेज़ में सिम्टम्स रहेंगे, लेकिन फर्स्ट टू डेज़ में कभी भी प्लेटलेट किसी का कम नहीं होता है। फर्स्ट टू डेज़ के बाद जो टू डेज़ से फोर डेज़ के यानी सेकंड स्टेज में जब हम आ जाते हैं, यानी दो दिन ख़त्म हो गए, अब तीसरे और चौथे यानी टू डेज़ से फोर डेज़ तक जो सिम्टम्स होंगे वो थोड़े से वेरी कर सकते हैं। आपको वॉमिट हो सकता है, आपको पेट दर्द आ सकता है, आपको पेट में हल्का सा टेंडर लग सकता है, आपको डाइजेशन में डिफ़िकल्टी हो सकती है। और थर्ड डेज़ के बाद आपका जो टेम्परेचर है वो कई बार कम हो जाता है, लेकिन आपको जॉइंट पेन और कमज़ोरी बढ़ जाती है और आप बहुत ज़्यादा डिहाइड्रेशन और कमज़ोरी महसूस करते हैं। और यदि आपको डेंगू है तो डेंगू के कारण आपको लिवर में स्वेलिंग, इंटेस्टाइन के लेवल पे आपको थोड़ा सा स्वेलिंग आ जाती है, कॉन्स्टिपेशन आपको महसूस होता है और आपको प्रॉपर एपेटाइट नहीं होता है, यानी आपका एपेटाइट भी ड्रॉप हो जाता है। तो ये सिम्टम्स रहेंगे आप टू डेज़ से फोर डेज़ तक।
अब फोर डेज़ के बाद जो सेवन डेज़ तक जो सिम्टम्स हैं वो थोड़े से रिस्की हो सकते हैं और वो डेंजरस हो सकते हैं, तो आपको थोड़ा सा ज़्यादा अलर्ट होने की ज़रूरत है। यदि चार दिन हो गए हैं और फिर भी फीवर सबसाइड नहीं हो रहा है या फीवर सबसाइड हो गया और दूसरे यदि सिम्टम्स आ रहे हैं, जैसे कि फीवर कम हो जाएगा और दूसरे सिम्टम्स आपको शुरू हो जाएंगे, जॉइंट पेन आएगा और कमज़ोरी आपको रहेगी, डाइजेशन का जो प्रक्रिया है वो बदल जाएगी, यानी आपका एपेटाइट कम हो जाएगा, या तो आपको कॉन्स्टिपेशन हो जाएगा या फिर आपको वॉमिटिंग कई बार शुरू हो जाती है। तो ये सिम्टम्स डेंगू में देखे जाते हैं। और डेंगू के अंदर रिस्क फैक्टर ये है कि यदि आपको प्लेटलेट बहुत ज़्यादा डिक्लाइन करते हैं तो फिर आपको bleeding हो सकती है, गम से bleeding हो सकती है, आपकी स्किन पे rashes हो जाएंगे, आपको रेड स्पॉट होंगे और कई बार ये देखा जाता है कि आपका urine का जो कलर है वो भी चेंज हो जाता है। तो ये सब सिम्टम्स आपको देखे जा सकते हैं। तो ये सिम्टम्स को समझना बहुत ज़रूरी है। यदि आपको किसी भी तरह का फीवर है तो आप अपने सिम्टम्स को समझिए। यदि आपको सिम्टम्स के आधार पर ये महसूस होता है कि आपको DENGUE FEVER है तो फिर आप अपने नियर बाई फिजिशियन से कंसल्ट करिए और मेक श्योर के सिम्टम्स के आधार पे आप फिर इन्वेस्टिगेशन के लिए जाएं, डायग्नोसिस बनाएं और जो प्रॉपर एक ट्रीटमेंट है वो लें। और platelets का जो डिक्लाइन होना है उसको समझने के लिए और प्लेटलेट को हम नेचुरली कैसे बूस्ट कर सकते हैं by some fruit juice, by home remedies, तो उसके लिए आप मेरा नेक्स्ट वीडियो देखिए जिसमें कि हम प्लेटलेट को बूस्ट करने के लिए, नेचुरली प्लेटलेट को मैनेज करने के लिए होम रेमेडीज़ बताएंगे। Thank you very much and take care yourself.